Hello friends, I am your study mate SARIKA RAMOLA और आज हम करने वाले हैं एक बार फिर से Lower pcs uttarakhand 2021 का जो प्रीवियस पेपर हुआ था उसका हमने पहला पार्ट एक से लेके 50 क्वेश्चन कर दिए थे। आज हम करेंगे इक्यावन क्वेश्चन से स्टार्ट और 100 तक पूरे क्वेश्चन। इसमें कुछ करंट अफेयर होंगे, कुछ जनरल स्टडी के क्वेश्चन होंगे, तो देख लेते हैं कैसे क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए इक्यावनवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से खिलाड़ी ने, ठीक है, कौन से खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक्स एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता है? तो उस समय के अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो सुमित अंतिल इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन वर्तमान की बात करेंगे तो अवनी लखेड़ा, जिन्होंने पेरिस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है। फिर यहाँ पे करंट का एक क्वेश्चन है कि 108वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 2022 में कहाँ होगा? तो इसके बाद अब जो लेटेस्ट है उसको आप देखेंगे तो पंजाब में हुआ 2024 में। फिर आ रखा है नोबेल शांति पुरस्कार 2021 के विजेता किस देश से संबंधित है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो 24 के तो अभी डिक्लेयर होंगे, आप 23 के तब तक याद कर सकते हैं क्योंकि 23 के भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट भी करंट का क्वेश्चन है और पचपनवा क्वेश्चन देख लेते हैं, ये करंट अफेयर के क्वेश्चन है बाकी। ठीक है, पचपनवा क्वेश्चन है, भारत में विद्युत तार का जनक किसे माना गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, ए ओ ह्यूम का वह जीवनी लेखक कौन था जो बाद में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष बना? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? विलियम वेडरबर्न इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो कांग्रेस का पांचवा अधिवेशन हुआ था तो उस समय पे 1889 में मुंबई में ये अधिवेशन हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? विलियम बेडन वर्न ने की थी। ठीक है, और इन्होंने ही ए ओ ह्यूम पे जीवनी भी लिखी है उनकी। सत्तावनवा क्वेश्चन है, तीन कठिया अनुबंधन किस आंदोलन से संबंधित था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार पूछा गया है और राइट आंसर क्या हो जाएगा? चंपारण आंदोलन जो हुआ था 1917 में और भारत में गांधी जी का ये पहला सत्याग्रह था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, न्यायालय में किस रिट के द्वारा किसी व्यक्ति को वह पद धारण करने से रोक सकता है जिसके लिए वह अधिकारी नहीं है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? अधिकार प्रेक्षा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उनसठवां क्वेश्चन है, निम्न में कौन सी एक नियामक संस्था है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सेबी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी securities exchange board of India इसका राइट आंसर हो जाएगा। साठवां क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जिला नियोजन समिति का प्रावधान करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 243 जेड डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम निम्न में से किससे संबंधित है? थोड़ा सा क्वेश्चन फॉर्मेशन इसमें गलत है, होना चाहिए था कि 103वां, ठीक है, 103वां संवैधानिक संशोधन अधिनियम निम्न में से किससे संबंधित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण दिया गया है 10% इस संवैधानिक संशोधन के लिए, ठीक है, संशोधन के द्वारा। क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए जो आरक्षण की व्यवस्था की गई है वो किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा की गई है, तो तब आंसर क्या आ जाएगा 103, ठीक है। चलिए बासठवां क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा 12वीं अनुसूची को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया है? बहुत बार मैंने आपको बताया है ये वाला, ये शहरी निकाय से संबंधित है, नगर निगम नगर पंचायत से संबंधित, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग अपना वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के राष्ट्रपति इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष होता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? केंद्रीय वित्त मंत्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर का है, नीति आयोग के सतत लक्ष्य सूचकांक 2021 में किस भारतीय राज्य का सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ है? तो तब की बात थी किसकी, और अभी 2024 23-24 की हम बात करेंगे तो उस टाइम केरल था, और अब केरल के साथ साथ कौन हो गया है? Uttarakhand भी हो गया है 79 अंकों के साथ। तो इस समय इस सूचकांक में दो राज्य हैं, एक है Uttarakhand, दूसरा है केरल, तो इसे ध्यान रखेंगे आप। और जो Uttarakhand का करंट अफेयर है उसमें मैंने सारा ये सब करवा रखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे ऊंचा थिएटर अगस्त 2021 में शुरू किया गया, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लद्दाख इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे तो जैसे 21 लिखा है, लेकिन आगे जो क्वेश्चन बन सकते हैं ऐसा भी हो सकता है कि दुनिया का सबसे ऊंचा थिएटर कहाँ पे है, तो लद्दाख इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में किसको भंग नहीं किया जा सकता किंतु समाप्त किया जा सकता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य विधान परिषद इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करंट से रिलेटेड है कि 2020-21 के लिए भारत में राष्ट्रीय स्तर पर खाद्यान्न उत्पादन लक्ष्य कितना रखा गया था, ठीक है, तो इस बेस पे बन सकता है नया क्वेश्चन भी। नेक्स्ट है, खुले बाजार की क्रियाएं निम्न में से किसी नी-, किस नीति की विशेषताएं हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मौद्रिक नीति इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बारी क्वेश्चन पूछा गया है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन यानी नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन शुरू किया गया था, तो राइट आंसर हो जाएगा 2007-8 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेंदुलकर प्रविधि के आधार पर वर्ष 2011-12 के लिए भारत की गरीबी दर क्या थी, तो राइट आंसर हो जाएगा 21.92% इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में सर्वोत्तम श्रेणी का कोयला कौन सा है, तो राइट आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से कपास की फसल के उत्पादन हेतु कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? काली मिट्टी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क से कपास, क से काली मिट्टी, आप कैसे भी इसको याद कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की साक्षरता दर है, तो राइट आंसर हो जाएगा 74.04% इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुख्य केंद्रीय छह पृथक करता है जो कि बृहद हिमालय तथा लघु हिमालय को अलग करता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संवैधानिक संस्था है? ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, क्योंकि भारत का संविधान जब लिखा गया है यानी भारत के संविधान में भारत के निर्वाचन आयोग का क्या है यहाँ पे उल्लेख दिया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सरकारिया आयोग का मुख्य कार्य क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा केंद्र राज्य संबंधों का पुनर्निरीक्षण करना सरकारिया आयोग का मुख्य काम था, ठीक है। नेक्स्ट है करंट का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, और ये ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। यूएनडीपी की मानव विकास रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत का मानव विकास सूचकांक क्या है? तो हम 24 के अकॉर्डिंग देख लेते हैं, 23-24 के अकॉर्डिंग कितना है, 134वां स्थान है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? पहला है पंजाब हिमालय सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य, तो ये भी बिल्कुल सही है। कुमाऊं हिमालय, क्योंकि हमें सही नहीं वाला ढूंढना है, ठीक है। नेक्स्ट है कुमाऊं हिमालय यमुना एवं काली नदियों के मध्य, ये भी सही है। तीसरा बिल्कुल गलत है, नेपाल हिमालय, जो नेपाल हिमालय है रावी एवं तिस्ता नदी, ये गलत है। और असम हिमालय तिस्ता एवं ब्रह्मपुत्र नदियों के मध्य है, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न दर्रों को पश्चिम से पूर्व के रूप में व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले पश्चिम से पूर्व की ओर बोला है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा? जोजिला दर्रा हो जाएगा, फिर सिपलीला दर्रा हो जाएगा, मुलिंगला दर्रा, फिर बोम सॉरी बोमडिला नहीं होगा, जेलेपला दर्रा हो जाएगा, फिर बोमडिला। तो इस आधार पर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका right answer. Next important question, निम्न में कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अन्नामुड़ाई इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप जनरल स्टडी में क्वेश्चन देखिए, uttarakhand और जनरल स्टडी में सारे क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, uttarakhand राज्य की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा नंदा देवी जो पर्वत है वो सबसे ऊंचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand राज्य में निम्नलिखित में से किस जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल सबसे अधिक है दिए गए ऑप्शन में से? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरकाशी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अलकनंदा की कौन सी सहायक नदी कर्णप्रयाग में मिलती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पिंडर नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पांच प्रयागों में से एक प्रयाग है कर्णप्रयाग, जहां पर अलकनंदा से पिंडर नदी आके मिलती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमालयन फ्रंटियर थ्रस्ट स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा गंगा मैदान एवं शिवालिक के मध्य में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के आधार पर, देखिए अभी तो जनगणना से रिलेटेड 11 के ही जनगणना के क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि नई जनगणना तब से हुई नहीं है, तो यही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो 2011 की जो जनगणना है उसके अकॉर्डिंग इनको आप करके जाएंगे, ठीक है।
2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित जिलों को जनसंख्या के आधार पर आरोही क्रम में लिखिए, ठीक है। तो पहला सबसे पहले जो सबसे कम जनसंख्या है वो किसकी है? रुद्रप्रयाग की, ठीक है। उसके बाद किसकी है? चंपावत की, फिर आ जाता है बागेश्वर, फिर उत्तरकाशी। तो ग बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2011 सॉरी 2001 से 11 के दशक में Uttarakhand में जनसंख्या वृद्धि दर रही, तो राइट आंसर हो जाएगा 19.17%। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Uttarakhand में सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? देहरादून इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बेतवा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस नदी के मुहाने पे एलियाबेट द्वीप स्थित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नर्मदा नदी। ये देखिए जनगणना से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में प्रति 1000 पुरुष महिलाओं की संख्या है, ठीक है, यानी जो सेक्स रेशियो कितना है? तो राइट आंसर हो जाएगा 940 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Uttarakhand के जनमानस पर सर्वाधिक व्यापक प्रभाव किस संप्रदाय का पड़ा है? तो राइट आंसर हो जाएगा शैव एवं शाक्त संप्रदाय, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी एक लोक गाथा नहीं है? इसमें हारुल, जागर, रमोला ये क्या है? लोक गाथाएं, लेकिन लाडशाही क्या है? सॉरी लाडी शाह क्या है? एक लोक गाथा नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जनपद में हिल यात्रा लोक नाट्य का आयोजन किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पिथौरागढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttarakhand में निम्न स्थानों में से कहाँ दुर्योधन और कर्ण की पूजा की जाती है? तो नैतवाड़ उत्तरकाशी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जाति की गणना हिमालय की प्रागैतिक ऐतिहासिक जातियों में नहीं की जाती है? तो देखिए गंधर्व, यक्ष, किन्नर इन सब की की जाती है, शक की गणना नहीं की जाती है। चलिए सत्तानवे क्वेश्चन है, तालेश्वर ताम्रपत्रों में किस राजवंश और राजधानी का पता चलता है? तो आयोग ने जो इसका आंसर दिया है वो पौरव वंश और राजधानी ब्रह्मापुर बताई है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर होना चाहिए कत्यूरी वंश और राजधानी कार्तिकेयपुर, इसकी राइट आंसर होने चाहिए, क्योंकि जो तालेश्वर ताम्रपत्र है वो कार्तिकेयपुर राजवंश से संबंधित है, ठीक है, तो इसका होना चाहिए उस हिसाब से डी आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है। फूलों की घाटी चमोली में जो भेल है बी एच ई एल, तो इसका राइट आंसर कहाँ है? हरिद्वार, पिंडारी ग्लेशियर, बागेश्वर। और इस आधार पर अगर ऑप्शन अगर आप देखते हैं तो कौन सा हो जा रहा है? ख इसका राइट आंसर हो जा रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में ब्राह्मण ब्राह्मणों की कौन सी उपजाति स्थान के नाम पर आधारित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा जोशी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी जनजाति Uttarakhand से संबंधित नहीं है? तो जो ऑप्शन डी है बेगा, वो उससे संबंधित नहीं है। ठीक है, चलिए तो ये हो गए सौ क्वेश्चन पूरे Uttarakhand Lower pcs का, ये हो गया है कंप्लीट। इसके बाद हम लोग एक नेक्स्ट, नेक्स्ट एमसीक्यूज के साथ आएंगे Uttarakhand से रिलेटेड। तो आप लोग डेली ऐसी प्रैक्टिस सेट करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।